हेलो एवरीवन, मेरे चैनल EDUCATION WITH BK आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 16 मार्च के झारखण्ड करंट अफेयर्स और साथ ही नेशनल करंट अफेयर्स। दोस्तों बता दूं, यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन कराए जाते हैं सभी अच्छे लेवल के होते हैं। आपके आने वाले किसी भी झारखंड के प्रतियोगिता परीक्षा के लिए यह वीडियो फायदेमंद हो सकता है। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा फ्रेंड, और यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, समय न लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन, लाल एवं लाडली जागरूकता रथ की शुरुआत किसके द्वारा की गई? यानी कि लाल एवं लाडली जागरूकता रथ की शुरुआत जो है कि हाल ही में सीसीएल के द्वारा की गई है। तो इसका जो राइट आंसर होगा option number B, option number B is right, यानी कि सीसीएल। ठीक है, चलिए डिटेल्स में देखते हैं। लाल एवं लाडली जागरूकता रथ की शुरुआत सीसीएल के एमडी गोपाल सिंह के द्वारा की गई है। यानी जो सीसीएल के जो एमडी थे गोपाल सिंह, उनके द्वारा जो है कि इस जागरूकता रथ को शुरुआत किया गया है। और इस योजना के तहत चयनित अभ्यर्थियों को निःशुल्क आईआईटी कोचिंग के साथ रहने, खाने पीने और पढ़ाई की सुविधा उपलब्ध कराता है। मतलब कि यह जो जो अभ्यर्थियों के लिए इस, इस योजना के तहत जो अभ्यर्थियों के लिए जो निःशुल्क जो है कि कोचिंग मिलता है, आईआईटी का कोचिंग, इसके साथ उन लोगों को रहने, खाने पीने और पढ़ाई की सुविधा मिलती है। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंतर क्लब टी ट्वेंटी प्रतियोगिता का फाइनल मुकाबला कौन सी टीम चैंपियन बना? यानी कि अंतर क्लब टी ट्वेंटी प्रतियोगिता का फाइनल मुकाबला में कौन सी टीम चैंपियन बना? तो इसका जो राइट आंसर होगा option number D, option number D is right. यानी कि जो रांची क्लब जो है कि जिमखाना क्लब को हराकर 5 विकेट से हराकर जो है कि दूसरी बार जो है कि चैंपियन बन गई है। ठीक है ना, Ranchi club, option number D is right. और तीसरे स्थान पर जो है वह यूनाइटेड क्लब रहा। यूनाइटेड क्लब ने सीसी, सीसीसी क्लब को हराकर यह तीसरा स्थान प्राप्त किया। ठीक है, चलिए डिटेल्स में देख लेते हैं। जेएससीए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में संपन्न कंट्री क्रिकेट क्लब के तत्वावधान में अंतर क्लब टी ट्वेंटी क्रिकेट प्रतियोगिता के फाइनल में रांची क्लब ने जिमखाना क्लब को 5 विकेट से पराजित कर दूसरी बार चैंपियन बना। यानी कि 5 विकेट से जिमखाना क्लब को जो रांची क्लब ने इसे पराजित कर दूसरी बार चैंपियन बना है। ठीक है ना, option number D is right. Next question देखते हैं।
अंतर क्लब टी ट्वेंटी प्रतियोगिता का फाइनल मुकाबला में कौन सी टीम उप विजेता रहा? तो इसमें जो उप विजेता टीम रही है वह जिमखाना क्लब। कौन? तो जिमखाना, यानी दूसरे स्थान पर प्राप्त कर कर यह उप विजेता टीम बनी है जिमखाना क्लब, ठीक है ना। और विजेता टीम रांची क्लब, ठीक है। चलिए डिटेल्स में और भी देख लेते हैं। अंतर क्लब टी ट्वेंटी प्रतियोगिता का फाइनल मुकाबला में जिमखाना क्लब की टीम उप विजेता रहा, ठीक है ना। तीसरे स्थान पर यूनाइटेड क्लब रहा। तीसरे स्थान पर कौन रहा? तो United Club. Option number B is right. Next question देखते हैं। भगवान बिरसा जैविक उद्यान में 21 साल की हाथी की मृत्यु हो गई, उसका नाम था। यानी भगवान बिरसा जैविक उद्यान जो ओरमांझी में है, तो उसका वहाँ पर जो है कि एक हाथी था जिसकी उम्र जो है कि 21 साल हो रही थी, तो उसकी मृत्यु हो गई, तो उसका नाम क्या क्या था? तो उसका जो नाम था वह Samrat. Option number B is right. Option number B is right, ठीक है। चलिए यहाँ देखते हैं डिटेल्स में। ओरमांझी स्थित भगवान बिरसा जैविक उद्यान में सैलानियों की पसंदीदा हाथी सम्राट की मृत्यु हो गई, ठीक है ना। बिरसा जैविक उद्यान में सम्राट हाथी को 18 अगस्त उन्नीस सौ अंठानवे को चाईबासा से लाया गया था। यानी 18 अगस्त उन्नीस सौ अंठानवे को जो है कि यह हाथी को, इस हाथी को चाईबासा से लाया गया था, ठीक है। Option number B is right. Next question देखते हैं। ऑल इंडिया उर्दू कन्वेंशन का आयोजन कब किया जाना था? तो बता दें कि हाल ही में जो है कि ऑल इंडिया उर्दू कन्वेंशन का आयोजन किया जाना था, लेकिन किसी कारणवश जो है कि इसे स्थगित कर दिया गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि 15 मार्च से जो है इस कन्वेंशन का आयोजन किया जाना था, लेकिन इसे जो है कि स्थगित कर अब इसे जून मंथ में किया जाएगा, ठीक है ना। ऑल इंडिया उर्दू कन्वेंशन का आयोजन कब किया जाना था? तो 15 मार्च, ठीक है। चलिए यहाँ पे डिटेल्स में देखते हैं। ऑल इंडिया उर्दू कन्वेंशन का आयोजन 15 मार्च से मार्च से ठीक है, एक्स आई एस एस सभागार में आयोजित होना था, लेकिन अब कन्वेंशन जून महीना में होगा, ठीक है। कन्वेंशन के स्थगन से लगभग डेढ़ से दो लाख रुपए का नुकसान हुआ है। यानी इस कन्वेंशन के स्थगन से क्या हुआ है कि लगभग डेढ़ से दो लाख रुपए का नुकसान हुआ है। Option number A is right, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ईमा कप आमंत्रण कराटे प्रतियोगिता का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? ईमा कप आमंत्रण कराटे प्रतियोगिता का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर होगा option number A, option number A is right, यानी कि Ranchi. Option number A is right, ठीक है, रांची। यहाँ पे डिटेल्स में देखते हैं कुछ। क्या है कि ईमा कप आमंत्रण कराटे का प्रतियोगिता कराटे प्रतियोगिता का आयोजन 18 एवं 19 अप्रैल को रांची में किया जाएगा। यानी यह जो प्रतियोगिता होगा वह 18 एवं 19 अप्रैल को रांची शहर में किया जाएगा, ठीक है ना। Option number A is right. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक बिल गेट्स के कंपनी के किस पद से इस्तीफा दिया? यानी कि माइक्रोसॉफ्ट के जो सह संस्थापक थे बिल गेट्स, उन्होंने कंपनी के एक पद से इस्तीफा दे दिया, तो वह कौन से पद से इस्तीफा दिए हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि को फाउंडर। को फाउंडर के पद पे जो बिल गेट्स थे, कंपनी के को फाउंडर पद से जो है कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया। Option number B is right. चलिए डिटेल्स में देखते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक बिल गेट्स ने हाल ही में कंपनी के को फाउंडर पद से इस्तीफा दे दिया, ठीक है ना, को फाउंडर पद से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने यह फैसला स्वास्थ्य, विकास और शिक्षा जैसे सामाजिक और परोपकारी कार्यों को ज़्यादा समय देने के लिए ले देने के लिए लिया है, ठीक है ना। चलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी को फाउंडर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्र सरकार ने किस बीमारी की समस्या समय से निपटने के लिए देश भर में पोषण अभियान शुरू किया है? यानी केंद्र सरकार जो है कि किस बीमारी की समय से निपटने के लिए देश भर में पोषण अभियान शुरू किया है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कुपोषण। कुपोषण से बचने के लिए, निपटने के लिए जो है कि केंद्र सरकार ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश में कुपोषण अभियान चलाने अभियान शुरू कराया है, ठीक है ना। Option number B is right, कुपोषण। डिटेल्स में देख लेते हैं। केंद्र सरकार ने हाल ही में कुपोषण की समस्या से निपटने के लिए देश भर में पोषण अभियान शुरू किया गया है। सबसे पहले इस अभियान की शुरुआत राजस्थान के झुंझुनू से की गई। यानी यह जो अभियान है तो इस इस अभियान की शुरुआत जो है कि सबसे पहले राजस्थान में एक जगह है झुंझुनू, वहाँ से की गई है।
इस अभियान में भारत के सभी राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों को शामिल किया गया है। यानी यह जो अभियान चलाया जा रहा है इसमें भारत के जितने भी राज्य हैं और केंद्र शासित प्रदेश हैं सभी को शामिल किया गया है। Option number B is right, कुपोषण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये हमारा आज का answer of the day. Jharkhand I A I A S vice association की नई अध्यक्ष किसे चयनित किया गया है? तो इसका जो भी राइट आंसर था कुछ लोगों ने हमारे कमेंट बॉक्स में सही सही किए थे। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि Alka Tiwari. Option number D is right, Alka Tiwari. चलिए डिटेल्स में डिटेल्स में देखते हैं। झारखंड आईएएस वाइस एसोसिएशन की नई अध्यक्ष अलका तिवारी को चयनित किया गया है। इन्हें वर्ष 2020-21 के लिए अध्यक्ष बनाया गया है। साथ ही साथ ही मीता चतुर्वेदी और मिनी चतुर्वेदी को अध्यक्ष बनाया गया है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यह हमारा आज का क्वेश्चन ऑफ द डे. तो क्वेश्चन ऑफ द डे है कि निम्न में से किसके कार्यों एवं विचारों पर अखड़ा ने फिल्म झरिया बनाई है? यानी कि हाल ही में जो है कि फिल्म झरिया जो बनाया गया है तो उसमें जो है कि किनके विचारों और कार्यों को बताया गया है और अखड़ा फिल्म झरिया बनाई है। तो इसका जो भी राइट आंसर होगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में सही सही करेंगे फ्रेंड्स। ऑप्शन है बिरसा मुंडा, सिमोन उरांव, अर्जुन मुंडा, इनमें से कोई नहीं। तो जो भी राइट आंसर होगा आप हमें कमेंट बॉक्स में कर कर बताएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यही था आज का लास्ट क्वेश्चन। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और फ्रेंड्स एक रिक्वेस्ट है कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग जो हैं कि हमसे जुड़ सके। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। यदि।